तो hey guys, very good evening all of you, and today we are starting with your chapter number seven, national income. ठीक है, अभी National Income ये वाला चैप्टर हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। थोड़ा सा ये चैप्टर के बारे में बेसिक हो जाए क्या, थोड़ा सा ये चैप्टर के बारे में बेसिक हो जाए। What do you mean by this term national income? पहले तो मुझे ये बता दो, आप ये वर्ड से क्या समझते हो, National Income? National Income ये वर्ड से क्या समझते हो? मैम सिंपल है ना, नेशनल मतलब पूरे नेशन की इनकम, पूरे नेशन की मतलब पूरे इंडिया की इनकम के बारे में बात कर रहा है। Okay done. India को इनकम कहाँ कहाँ से आती है, इंडिया कहाँ पे जाके जॉब करता है? मैम कुछ भी, अरे वही मैं पूछ रही हूँ, इनकम कमा रहे तो ऑब्वियसली अभी मुझे जो इनकम आ रही है मैं ऑब्वियसली कहीं पे जाके जॉब कर रही हूँ या मैं कुछ काम कर रही होंगी, ठीक है, तभी तो मुझे इनकम आएगी। Getting it? आपके डैडी कहीं पे जाके जॉब करे तभी तो वो इनकम कमाएंगे। तो इंडिया कहाँ जाता है जॉब करने के लिए? अमेरिका के अंडर में, चाइना के अंडर में, किसके अंडर में? किसके अंडर में? किसी के अंडर नहीं जाता। फिर ये National Income कैसे कैलकुलेट की जाती है? अगर इंडिया किसी के अंडर नहीं जाता तो ये National Income कैसे कैलकुलेट की जाती है? इंडिया के अंदर, इंडिया के अंदर ये हम लोग हैं, ये शॉपकीपर्स वाले हैं, ठीक है, ये फार्मर्स वाले हैं, फार्मर्स, वेंडर्स, शॉपकीपर्स, फिर कुछ कंपनीज है, पब्लिक कंपनी, प्राइवेट कंपनी, कुछ इंडस्ट्रियलिस्ट वगैरह है, ठीक है, ये सब लोगों की और ऐसे सब लोगों की इनकम को मिला के ये इंडिया की इनकम कहलाती है। समझ में आ रहा है एवरीवन? तो यार हम लोग जाते हैं ना कहीं पे काम करते हैं। अच्छा एक बात बताओ मुझे मैम, कैसे, अगर आप मुझे पूछोगे कि मैम कैसे कैसे आप कैसे बोल सकते हो? ओके, अब एक एग्जाम्पल और ले लो तुम, एक तरफ ले लो इंडिया की इकोनॉमी को, अच्छा इकोनॉमी वर्ड छोड़ दो, ठीक है, इंडिया की इनकम, इंडिया की इनकम भी मतलब ऐसा बोलो कि इंडिया की जो National Income है, एन आई लिखो शॉर्ट फॉर्म में, एन आई लिखो शॉर्ट फॉर्म में, समझ में आएगा, N I national income, N I, okay. एक तरफ आपके इंडिया की इनकम है और दूसरी तरफ आपके यू एस ए की इनकम है। मुझे बताओ ना, यू एस ए का National Income ज़्यादा है या इंडिया का National Income ज़्यादा है? गाइस यू एस ए का National Income ज़्यादा है या इंडिया का National Income ज़्यादा? मैम ऑब्वियसली अमेरिका वालों के पास में खूब पैसा है। ओके, खूब पैसा मतलब अमेरिका वालों के पास में खूब पैसा है मतलब वहाँ के लोगों के पास में खूब पैसा है। यस और नो? यही बोलने की इच्छा थी आपकी कि वहाँ के लोगों के पास में खूब पैसा है और इंडिया के लोग यहाँ पे गरीब है, इसलिए इंडिया के लोगों के पास में पैसा नहीं है। अरे यस और नो, यही मतलब था आपका, इसीलिए इंडिया की National Income कम है। तो आप खुद भी तो वही बोल रहे हो कि इंडिया के लोगों के पास में पैसा कम है इसीलिए इंडिया की National Income कम है, अमेरिका के लोगों के पास में पैसा ज़्यादा है इसलिए अमेरिका की National Income ज़्यादा है। आप भी तो वही बोल रहे हो, समझ में आ रहा है? अच्छा एक लॉजिक देखो, लोगों के पास में ज़्यादा पैसा, ठीक है, लोगों के पास में ज़्यादा पैसा, डन, ओके, पैसा ज़्यादा, ज़्यादा पैसा होगा तो वो क्या करेंगे, काम करेंगे, ठीक है, आ, या तो वो बंदा इन्वेस्ट करेगा या तो वो बंदा बिजनेस करेगा, बिजनेस करेगा या तो फिर वो पैसा जो भी उसके पास में है वो इन्वेस्टमेंट कर देगा बैंक वगैरह में, या कोई दूसरी कंपनी के शेयर्स वगैरह खरीद लेगा। आजकल इन्वेस्टमेंट के भी बहुत सारे ऑप्शन हैं। ओके, फिर इन्वेस्टमेंट किया तो बैंक वालों के पास में आ जाएगा पैसा, बैंक क्या करेगी उससे, और लोन वगैरह बांटेगी, बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट, बड़ी बड़ी कंपनी, छोटी छोटी कंपनी, सबके पास में पैसा आएगा। अगर बैंक लोन बांटती है, बैंक एक बार ध्यान से समझो, सिर्फ टॉपिक को एक बार ध्यान से समझो, अगर बैंक लोन बांटती है तो इन सब लोगों के पास में पैसा आएगा, यहाँ पे रहने वाले जो लोग हैं उनके पास में पैसा जाएगा, यहाँ पे जो रहने वाले लोग हैं उनके पास में पैसा जाएगा। समझ में आ रहा है कि नहीं? फिर ये लोग ये लोग मान लो ये लोग कहीं से कहीं पे जाते हैं, क्लोथ्स खरीदते हैं, ठीक है, तो ये शॉपकीपर वाले के पास में पैसा चला जाएगा। ये कहीं पे जाते हैं वेजिटेबल्स खरीदते हैं तो ये वेजिटेबल वेंडर के पास में पैसा चला जाएगा, ठीक है। ये कहीं पे जाते हैं मेडिसिन्स खरीदते हैं, मेडिसिन्स वालों के पास में। कहीं क्या आपको एक चीज़ समझ में आ रही है कि अगर एक के पास में पैसा जा आ रहा है तो सबके पास में मनी का फ्लो होता है, ये समझ में आ रहा है? ये ऑलरेडी मैंने आपको बाकी के प्रीवियस लेक्चर्स में भी अभी तक बहुत सारी बार ये वाली चीज़ें बता चुकी है, ये पता है ना आपको? ओके, तो यार मुझे एक बात बताओ ना, इंडिया के लोगों के पास में जब पैसा ज़्यादा रहेगा, पैसा ज़्यादा रहेगा, इसके पास में पैसा ज़्यादा, इसके पास में पैसा ज़्यादा, पैसा ज़्यादा, क्लोथ्स वाले के पास में पैसा ज़्यादा, रॉ मटेरियल जहाँ से उसने, ये बंदा बिजनेस कर रहा है, इसने जहाँ से रॉ मटेरियल खरीदा, उस बंदे के, अरे खरीदा, गुड्स परचेज किया, ठीक है, कॉटन परचेज किया, ये बंदा शर्ट बनाता है तो इसको पैसा देना पड़ेगा, कॉटन परचेज करके पैसा देगा वो सामने वाले को, उसके पास में पैसा गया। तो अल्टीमेटली हो क्या रहा है, सबके पास में पैसा जा रहा है। ओके, तो हर कोई अपना जो क्या बोलोगे आप, लाइफस्टाइल है या अपने जो खर्चे हैं वो अच्छी तरह से मैनेज करेंगे। जो फूड, क्लोथिंग, शेल्टर, जो मिनिमम बेसिक नेसेसिटीज़ है, हर कोई इसमें अच्छी तरह से परफॉर्म करेगा। Yes, okay. अगर पैसे और ज़्यादा है तो कॉस्ट ऑफ लिविंग बढ़ जाएगा, उसका लाइफस्टाइल बढ़ जाएगा। यस और नो, समझ में आ रहा है? डन। अल्टीमेटली आपके पास में पैसा ज़्यादा, इन सब लोगों के पास में ज़्यादा, मतलब गवर्नमेंट के पास में भी तो पैसा ज़्यादा। मैडम कैसे? अरे गवर्नमेंट टैक्स कलेक्ट करती है ना तुमसे, गवर्नमेंट टैक्स कलेक्ट करती है ना, गवर्नमेंट टैक्स कलेक्ट करती है मतलब इकोनॉमी का ग्रोथ एंड डेवलपमेंट ज़्यादा, इकोनॉमी का ग्रोथ एंड डेवलपमेंट ज़्यादा। देखो टैक्स कलेक्ट करी, गवर्नमेंट के पास में रेवेन्यू आया, गवर्नमेंट के पास में रेवेन्यू बढ़ा, गवर्नमेंट का रेवेन्यू बढ़ गया मतलब ग्रोथ एंड डेवलपमेंट बढ़ गया, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट बढ़ गया मतलब आप क्या बोलोगे, इंडिया का जी डी पी, जी एन पी ये सब बढ़ गया मैडम मतलब। अच्छा वो छोड़ो, अभी National Income बढ़ा, मैम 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 एक मिनट, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट बढ़ा तो National Income बढ़ने का क्या लॉजिक है? Can anyone tell me? अगर इंडिया का ग्रोथ एंड डेवलपमेंट बढ़ा तो National Income बढ़ा मतलब? अरे बाबा, इंडिया का इकोनॉमी ग्रो हो रहा है, डेवलप हो रहा है, ठीक है, डेवलपिंग इकोनॉमी, डेवलप्ड इकोनॉमी में हो जाएगा वो। अभी अभी हम लोग कौन से इसमें, डेवलपिंग इकोनॉमी के फेस में है, बाद में वो डेवलप्ड इकोनॉमी हो जाएगा। ठीक वैसे ही जैसे आपका यू एस ए है, समझ में आ रहा है? मतलब सारी ग्रोथ सारी डेवलपमेंट हो गई है, समझो आप, डेवलप्ड इकोनॉमी, सारी ग्रोथ सारी डेवलपमेंट हो गई है, तो उनका जो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। अच्छा अभी एक बात सुनो, National Income को ना हम लोग क्या करते हैं पता है क्या? National Income को हम लोग जी डी पी से, जी एन पी से कैलकुलेट करते हैं, इससे रिप्रेजेंट करते हैं, ऐसा समझ लो। अभी जी डी पी मतलब क्या होता है? Gross domestic product, gross national product. समझ में आ रहा है? यहाँ तक क्लियर है? यहाँ तक क्लियर है एवरीवन? सिंपल सा पार्ट है, कुछ भी नया नहीं बताया, तो जस्ट मैंने अभी तक आपको जो चल रहा था वही बताया। ओके, मुझे अब एक बात बताओ ना, इंडिया में इंडिया में ये National Income कौन कैलकुलेट करता है? इंडिया में National Income कौन कैलकुलेट करता है? मतलब अमेरिका का National Income सबसे ज्यादा है, इंडिया का जो है वो कम है, ये किसने बताया? किसने बताया? कौन बता रहा है आपको ये चीज? सेंट्रल सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन। ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ये स्टैटिस्टिकल, कुछ स्टैटिस्टिक्स के बेसिस पे National Income के जो डेटा है वो कलेक्ट करती है और वो फिर बताती है कि भाई इंडिया का जो National Income है वो इतना इतना है। समझ में आ रहा है? जैसे ये जो लॉकडाउन है, जो लास्ट ईयर की बात करेंगे हम लोग, जब लॉकडाउन फर्स्ट टाइम लगा था, आ, अपना जो जी डी पी है National Income वो टू पे आ गया था, दो पॉइंट पे आ गया था। पहले छः होता था अपना National Income, फिर सीधा दो पे आ गया था, फिर माइनस पे आ गया था। समझ में आ रहा है? क्लियर है? C S O, yes exactly C S O. Okay चलो, अब मुझे अब एक और बात बता दो गाइस यार, ये National Income को पढ़ना माइक्रो है या मैक्रो लेवल है? माइक्रो है या मैक्रो लेवल है? कौन से इकोनॉमिक्स का पार्ट है, माइक्रो और macro? Everyone macro. Okay, तो national income is one of the most important subject matter of macro economics, first point, ठीक है। इन इंडिया, इंडिया में national income committee, national income committee was established by government of India. India में जो National Income कमेटी थी वो किन्होंने एस्टैब्लिश किया था? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने National Income कमेटी एस्टैब्लिश की थी। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एन आई सी कमेटी एस्टैब्लिश किया था। कभी एस्टैब्लिश किया था? In August nineteen forty nine. Madam ये करना है, बिल्कुल करना है।
बिल्कुल करना है। अच्छा, ऐसी एस्टैब्लिश कर लेते कि नहीं, with Professor P C Mahalanobis as chairman for compilation of national income. ठीक है, स्टार्टिंग में स्टार्टिंग में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक एन आई सी कमेटी बनाई थी जो National Income के सारे डेटा को कैलकुलेट करती थी। ठीक है, अगस्त नाइनटीन फोर्टी नाइन में, और किसके साथ? महालनोबिस जी के साथ, पीसी महालनोबिस जी के साथ में एज चेयरमैन। और वो कौन थे? वो चेयरमैन थे for compilation of national income. Okay, लेकिन एट प्रेजेंट कौन करता है? आज की डेट पे कौन करता है? सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन। वो डेटा को कंपाइल करती है, फिर वो डेटा को पब्लिश करती है। Done everyone. अच्छा, हर एक साल it publishes, compiles and publishes data of on national income every year. हर एक साल सी एस ओ क्या करती है? National Income का डेटा को कंपाइल करके पब्लिश करती है। डन। एवरी ईयर होता है ये सारी चीज़ें, एवरी ईयर सी एस ओ बैठती है, कैलकुलेट करती है। ठीक है, कुछ भी नया नहीं था यहाँ पे। ओके, अब बात आती है कि National Income होता क्या है, कैसे पता चलता है कि National Income है। इंडिया की इनकम, इंडिया लेवल पे इंडिया की इकोनॉमी का या इंडिया का National Income कैसे फाइंड आउट करोगे? भाई सिंपल है, देखो, total income of nation is called national income. In real terms, अगर हम लोग रियल टर्म्स में बात करें ना, in real terms if we say national income क्या होता है पता है क्या? जितना गुड्स एंड सर्विसेज <coughs> जितना गुड्स एंड सर्विसेज इकोनॉमी में प्रोड्यूस हुआ है, इकोनॉमी में क्या हुआ है, एक मिनट, इंक्रीज नहीं, इकोनॉमी में प्रोड्यूस हुआ है, जितना गुड्स एंड सर्विसेज इकोनॉमी में प्रोड्यूस हुआ है during an accounting year, during an year, एक साल में जितना गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हुआ है वो इंडिया की National Income में एड ऑन होता जाएगा। अरे बब्बा, लॉजिक क्या है इसके पीछे का? एक ही लॉजिक है, तुमने गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस किया मतलब मतलब आपकी इकोनॉमी में गुड्स और सर्विसेज का प्रोडक्शन हो रहा है, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट हो रहा है, इनकम आ रही है, डन, National Income में ऐड हो जाएगा। तो National Income में ना गुड्स एंड सर्विसेज, कितना गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हुआ है कि एक पर्टिकुलर एक इकोनॉमी में, ये कैलकुलेट किया जाता है। ठीक है, डन, क्लियर है। National Income बोला तो कितना गुड्स एंड सर्विसेज इस साल, कितना गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हुआ है, वो सारी चीजें National Income में कैलकुलेट होती है। ठीक है, डन, ये पार्ट ध्यान रखेंगे। ओके, चलो आ जाओ। अभी ये वही बोल रहा है, in real term national income refers to the flow of goods and services produced in an economy during a year. ठीक है, अब मुझे एक बात बताओ ना, National Income क्या परसेंटेज फॉर्म में होगा या मनी फॉर्म में होगा, क्या होगा? अच्छा ठीक है, एक सेकेंड, हम्म अब एक बात बताओ, goods and services produce during an year, but यार कुछ ऐसे भी गुड्स एंड सर्विसेज होते हैं, कुछ ऐसे भी गुड्स एंड सर्विसेज होते हैं जो जो क्या बोलोगे आप, काम क्यों नहीं कर रहा है, कुछ तो काम कर ले, हाँ, कुछ तो गुड्स एंड सर्विसेज ऐसे होंगे जो आप निकाल नहीं पाओगे, कैलकुलेट नहीं कर पाओगे। मेरे को बताओ कौन से गुड्स एंड सर्विसेज ऐसे हैं जो आप कैलकुलेट कर सकते हो। आपको National Income निकालनी है, ठीक है, सी एस ओ बैठा है, National Income कैलकुलेट कर रहा है, वो कौन से गुड्स एंड सर्विसेज को कैलकुलेट करेगा जो इकोनॉमी में दिख रहा है, जो इकोनॉमी में प्रोड्यूस है। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं, जैसे मान लो, वापस से मैं वही सेम एग्जाम्पल, अगर मैंने मेरी सिस्टर को मैंने मेरी सिस्टर को पढ़ाया, मैंने मेरी सिस्टर को टीचिंग पढ़ाया, तो क्या कोई गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हुआ है? गुड्स एंड सर्विसेज तो प्रोड्यूस हुआ ना गाइस, मैंने उसको सर्विस दिया है ना, यस और नो, बट वो सर्विस का कैलकुलेशन कैसे करोगे आप? मतलब कितने की सर्विस दिया है, क्या दिया है? This is the service due to love and affection. Love and affection तो नहीं था, उसको पकड़ के पढ़ाने था, ठीक है, उसको पढ़ा के पढ़ाना ही था, ऐसा था। Because seventh standard से ही जब उसको एट्थ स्टैंडर्ड में मराठी मीडियम से प्योर इंग्लिश मीडियम में कन्वर्ट किया ना, दिन रात एक किया था लिटरली। तो ये तो कहीं तो इधर कोई लव एंड अफेक्शन नहीं था। But if you take an example of mom कि भाई आपकी मम्मा आपके लिए खाना बनाती है, मम्मा भी तो घर में सर्विस दे रही है, अगर मम्मा कहीं और सर्विस दे रही है, वही खाना कहीं और बना रही है, ठीक है, तो उनको एटलीस्ट कुछ अर्निंग तो आ जाएगी। बट मुझे एक बात बताओ ना, मैं मेरी सिस्टर को पढ़ा रही हूँ, ठीक है, मम्मा मेरे लिए खाना बना रही है, guys these are the services जो लव एंड अफेक्शन के फॉर्म में है, इससे हम आपको आप लोग मॉनेटरी वैल्यू में कैलकुलेट नहीं कर सकते हो। तो ये सारी जो सर्विसेज है, किसी को गिफ्ट दे दिया, चलो किसी को गिफ्ट दे दिया, चैरिटी वगैरह किया, आपने आपकी इच्छा से दान दे दिया, समझो आपने आपकी इच्छा से दान दे दिया, किसी को ज़रूरत थी, आपको ध्यान में आया कि ये चीज़ आपके पास में एक्स्ट्रा है, you had given, you gave it, gave up, so ये सर्विसेज कैलकुलेट नहीं होती है। समझ में आ रहा है? ये चीज़ें कैलकुलेट नहीं होती है National Income में। तो National Income में क्या कैलकुलेट होता है? Monetary value, monetary value of all goods and services. जितने भी गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हो रहे हैं किसी एक इकोनॉमी में, in an economy during a financial year, in an economy during an year, एक साल में किसी एक इकोनॉमी में जितने भी गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हो रहे हैं वो सब का। लेकिन ये जो out of love and affection है, ये कुछ गिफ्ट है, ये कुछ चैरिटी है, ये सारी चीज़ें कैलकुलेट नहीं होती है National Income में। ये समझ में आया एवरीवन? ठीक है, जैसे मान लो कोरोना के टाइम पे, कोरोना का टाइम पे आ, जैसे मेड को आना मना था, ठीक है, मेड को घर पे आना मना था, बट यार ये हमें भी समझ में आ रहा था कि वो जो मेड है वो सिर्फ और सिर्फ चार घर में काम करती है, ठीक है, और उसके घर में जो हालत होती है वो भी थे भाई, मतलब घर में काम करते तो वो हमें पता होता है कि क्या है उनके घर में, कैसा सिनारियो है। तो मुझे हमें इतना तो दिख रहा था यार कि भाई अगर लॉकडाउन है तो इनका घर तो हमारे पैसों पे ही चलता है, और अगर लॉकडाउन लग गया है ये हमारे घर में आ नहीं सकते हैं। ऐसा तो नहीं था कि खुद से छुट्टी मारा उन्होंने, नहीं, ठीक है, छोड़ा ऐसा भी नहीं है, रिस्ट्रिक्शंस हो गया है due to certain environmental conditions, कुछ ऐसे कंडीशंस आ गए थे, सिचुएशंस आ गई थी कि भाई वो बंदी नहीं आ सकती हमारे घर में काम करने के लिए। वो टाइम पे भी उनकी जो भी आ, क्या बोलोगे आप उनको, सैलरी बोलोगे, वेजेस बोलोगे, जो भी है, ठीक है, उनको उनका रुपए मंथली जो भी इनकम थी उनकी वो उनको दिया गया था। तो गाइस ये सारी इनकम कैलकुलेट नहीं होगी ना जो आप एक एक आ, किसी को हेल्प करने के इससे कर रहे हो, जो आप अपनी मर्जी से कर रहे हो। जो जैसे आपकी मम्मा आपके लिए खाना इसलिए बना रही है because उन्हें ये लगता है कि मेरी बच्ची घर का खाना खाएगी तो सेफ रहेगी, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें कैलकुलेट नहीं होती है, समझ में आ रहा है। लव एंड अफेक्शन, चैरिटी वगैरह, ये सारी चीज़ें कैलकुलेट नहीं होती। डन एवरीवन, किसी को गिफ्ट दे दिया नहीं होगा कैलकुलेट। तो क्या चीज़ें कैलकुलेट होगी? सिंपल सा पार्ट है यार, जो भी गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस होगा, it is national income is the money value of of the goods and services produce in an economy during an accounting year, during an year. भाई एक साल में एक साल में जितना भी गुड्स एंड सर्विसेज पूरे इंडिया लेवल पे, मान लो किसी ने अगरबत्ती बनाना शुरू किया है, किसी ने कुछ गुड्स एंड सर्विसेज बनाने शुरू किए, सारे goods and services add on होंगे और वो National Income में कहलाया जाएगा। अब बात आती है यार मैम इनको मालूम कैसे पड़ता है? अरे मालूम पड़ता है ना, तुम्हारा सारा बैंक अकाउंट लिंक है ना, तुम्हारे बैंक अकाउंट जो है पैन कार्ड से लिंक है ना, ठीक है। और आजकल हर कोई गूगल पे ही करता है, हर कोई ऑनलाइन ट्रांजैक्शन ही कर रहा है, बहुत रेयर हो गया है अभी के सिचुएशन में कि लोग कैश ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, समझ में आ रहा है। तो ऑटोमेटिकली वो अकाउंट में रिफ्लेक्ट होता है, उसकी चिंता मत करो। डन, क्लियर है। इसलिए तो कई बार गवर्नमेंट ने पहले बोलती थी, पता है अपने, और आपको पता है क्या इंडिया का National Income ना सबसे कम क्यों दिखता है? क्योंकि आज भी कैशलेस जो कैश ट्रांजैक्शन है वो बहुत ज़्यादा है, इतने ज़्यादा कैश ट्रांजैक्शन थे, तभी तो याद करो मोदी जी आए थे और फिर उन्होंने बोले थे कि नहीं आ, सारी चीज़ें ऑनलाइन होनी चाहिए। यस नो, आप ऑनलाइन सर्विसेज वगैरह यूज़ करो, आप ऑनलाइन बैंकिंग वगैरह यूज़ करो, ठीक है। आपको स्टेप समझ में आ रहा है क्यों वो बोल रहे हैं, रीज़न क्या है? क्या उनको पैसा चाहिए था, उनको टैक्स चाहिए था? अरे टैक्स नहीं चाहिए था, उन्होंने तो पाँच लाख तक की इनकम पे आपको छूट दे दी है ना कि अगर तुम पाँच लाख की इनकम कमाते हो, मतलब एक वड़ा पाव वाला है, ठीक है, वो कुछ पाँच लाख रुपए की इनकम कमा रहा है तो छूट है उसको, कोई टैक्स नहीं भरना है, कोई टैक्स नहीं भरना है। बट ये चाहिए क्यों था?
क्यों ज़रूरी था ये सारी चीज़ें? Because एक कैशलेस इकोनॉमी बनाने के लिए, ताकि हर किसी का जो इनकम है वो रिफ्लेक्ट हो और ताकि इंडिया का ओवरऑल National Income बढ़े। मैम अब मुझे एक बात बताना यार, ज़रूरत क्या है इंडिया का National Income दिखाने की कि भाई इंडिया का भी National Income बहुत अच्छा है? क्या ज़रूरत है, क्या ज़रूरत है? अगर इंडिया का National Income की जो रैंकिंग है, रैंक National Income की भी ना रैंकिंग रहती है, ठीक है, अगर National Income का रैंकिंग बढ़ता है या अच्छा है, ठीक है, तो अगर इन केस ऑफ इमरजेंसीज कभी इंडिया को ज़रूरत लगती है तो इंडिया को वर्ल्ड बैंक से लोन मिल जाएगा, I am F से लोन वगैरह मिल जाएगा, इंडियन इंडियन मॉनेटरी फंड, ठीक है, और वर्ल्ड बैंक, तो इन सब से लोन वगैरह मिल जाएगा। समझ में आ रहा है? डन। मतलब इमरजेंसी जो सिचुएशंस है, जैसे आप एक चीज़ नोटिस करो, ये लॉकडाउन के टाइम पे, कोरोना के टाइम पे इंडिया ने खुद ने बहुत सारी कंट्रीज़ को हेल्प किया था, याद आ रहा है सारी चीज़ें, अगर न्यूज़ वगैरह पढ़ी होगी तो, ठीक है, ओके चलो आ जाओ। तो ये सारी चीज़ें इसीलिए यार कि जो भी चीज़ें हैं, अगर सारी चीज़ें ऑनलाइन ट्रांजैक्शन वगैरह होगा ना, लोग क्या करते हैं पता है क्या, लोग सर्विसेज तो देते हैं बट वो आपको बिल नहीं देते, बिल नहीं देते, जी एस टी नंबर नहीं रहता, जी एस टी नंबर नहीं रहता तो आप ट्रैक रिकॉर्ड पे नहीं आ पाते हो कि इतना गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हुआ है। मतलब भले इंडिया में पैसा है लेकिन दिख नहीं रहा है, देश को फायदा नहीं हो रहा है, इंडिया लेवल पे, कंट्री लेवल पे फायदा नहीं हो रहा है। समझ में आ रहा है क्या? इसीलिए ये इनिशिएटिव कैशलेस इकोनॉमी का इनिशिएटिव जो है वो शुरू किया था। चलो आ जाओ। Now national income is a composite measure. Guys ये एक कंपोजिट मेजर है जहां पे सारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज, चाहे आप गुड्स प्रोड्यूस कर रहे हो, चाहे आप गुड्स डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हो, चाहे आप गुड्स एक्सचेंज कर रहे हो, कंजम्पशन कर रहे हो, ये सारी इकोनॉमी का मेजर, सारी चीज़ों का मेजरमेंट है, सारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ का मेजर है। यार मुझे एक बात बताओ, ये तो मैंने आपको प्रोडक्शन, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ क्या होता है ये मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर में बताया था। प्रोडक्शन, डिस्ट्रीब्यूशन, एक्सचेंज, कंजम्पशन, ये दोनों तो सेम ही है, बताया था आपको ऑलरेडी, यस और नो? ऑलरेडी याद है? हाँ। तो National Income क्या है? It is a composite measure, इन सब का एक कंपोजिट मेजर है। गुड्स बन रहे हैं क्या? ऐड। डिस्ट्रीब्यूट हो रहे हैं क्या? ऐड। ठीक है, डिस्ट्रीब्यूट हो रहे हैं, ऐड। ऑलरेडी प्रोड्यूस में ऐड किया तो फिर डिस्ट्रीब्यूशन में ऐड नहीं करेंगे, डबल काउंटिंग हो जाएगी ना, डबल काउंटिंग हो जाएगी ना। अरे बाबा, जो बंदा सूरत में जो बंदा साड़ियाँ बना रहा है, गुड्स बन गए, National Income में ऐड हुआ, ठीक है। अब हमने क्या किया, हमने वही गुड्स को लाके बेचा, फिर नहीं, बार बार वही चीज़ें ऐड नहीं, समझ में आ रहा है? हाँ, इनकेस आप कुछ एक्स्ट्रा गुड्स बना के डिस्ट्रीब्यूट करो तो वो चीज़ आपकी National Income में आ जाएगी। अच्छा मुझे एक बात बताओ, मैम हमने तो गुड्स का प्रोडक्शन किया, लेकिन ना आपको पता है कि हमने दिखाया ही नहीं। कोई बात नहीं, जो आपके गुड्स डिस्ट्रीब्यूट करेगा ना वो वहां से पकड़ लेंगे। मैम आपको पता है हमने ना गुड्स का प्रोडक्शन किया है, हमने गुड्स का प्रोडक्शन भी किया, डिस्ट्रीब्यूशन भी किया, फिर भी गवर्नमेंट को नहीं दिखाया, मतलब कहीं पे ना कुछ you know cash में सारे ट्रांजैक्शंस किए थे। ओके, ऐसा किया क्या? तो एक्सचेंज होगा जब कंजम्पशन होगा ना तो उस पर जी एस टी लगेगा ना, तो गवर्नमेंट को मालूम पड़ जाएगा। समझ में आ रहा है एवरीवन? क्लियर गाइस? ये सारे स्टेप से कहीं ना कहीं से पता चल जाता है, ठीक है, done. Okay, now it is the objective indicator for the economic welfare of a country, कि जो लोग वहां पे रह रहे हैं उनके उनका इकोनॉमी में वेलफेयर कैसा है, ठीक है। यू एस ए का National Income अच्छा है, मतलब यू एस ए के लोगों के पास में भरपूर पैसा है, they are rich, ठीक है, उनकी इकोनॉमी में ज़्यादा पैसा है। इंडिया में पैसा कम है, क्यों? क्योंकि National Income कम है। ये एक बेसिक थॉट है, ठीक है ना। Modern economy is a money economy, इसलिए National Income को हम लोग मनी के टर्म्स में एक्सप्रेस करते हैं, ठीक है। ऑब्वियसली मुझे एक बात बताओ ना यार, goods goods and services produce हुए हैं, कितने वैल्यू के प्रोड्यूस हुए ये बताओ, वही National Income में क्या हो जाएगा, जाके ऐड हो जाएगा। समझ में आ रहा है? कितना गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हुआ है एक इकोनॉमी में ड्यूरिंग एन अकाउंटिंग ईयर, बस यही एक लाइन बार बार घुमा फिरा के वो यही चीजें बोल रहा है और कुछ भी नहीं है। चलो आ जाओ, इंट्रोडक्शन में क्या लिखा, इंपॉर्टेंट मैटर है वो। यहाँ पे क्या लिखा, इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट मैटर है वो मैक्रो इकोनॉमिक्स का, ठीक है। फिर आपने क्या लिखा कि भाई एन आई सी पहले अगस्त नाइनटीन फोर्टी नाइन में नाइनटीन फोर्टी नाइन में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एन आई सी कमेटी एस्टैब्लिश किया था, ठीक है, जहाँ पे महालनोबिस जी जो थे वो चेयरमैन थे National Income को कंपाइल करने के लिए। लेकिन आज की डेट पे सी एस ओ है, सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन है, जो पब्लिश करती है, कंपाइल करती है, पब्लिश करती है National Income के डेटा को एवरी ईयर, हर एक साल करती है। ओके, मुझे एक बात बताओ ना यार, यहाँ तक याद हुआ क्या आप लोगों को? Everyone guys do tell me, बोलो फटाफट से, यहाँ तक हुआ? National Income क्या है? National Income पूरे इंडिया लेवल की बात करो, मैक्रो इकोनॉमिक्स का सब्जेक्ट मैटर है, डन, ओके। उसके बाद में नाइनटीन फोर्टी नाइन, अगस्त नाइनटीन फोर्टी नाइन, याद रखो ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है, अगस्त नाइनटीन फोर्टी नाइन में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक एन आई सी कमेटी, ठीक है, एक एन आई सी कमेटी एस्टैब्लिश किया था, National Income कमेटी, जिसके चेयरमैन कौन थे? चेयरमैन कौन थे बोलो जल्दी से? महालनोबिस, ठीक है, जो चेयरमैन थे पी सी महालनोबिस जो चेयरमैन थे, जिनका काम था National Income को कंपाइल करना। बट आज की डेट पे वो तो नाइनटीन फोर्टी नाइन की बात हुई ना। अरे सबसे पहला point national income macro economics term है, ओके। नाइनटीन फोर्टी नाइन की बात करने का, फिर आज की बात करने का। पहले कौन था? एन आई सी था, आज कौन है? सी एस ओ है। क्लियर? तीन लाइन है और उसके अलावा कुछ नहीं है, तीन लाइन है बस, सिर्फ तीन लाइन है डियर, सिर्फ तीन लाइन है।
मैं एक बोलोगे मैक्रो इकोनॉमिक्स है, फिर बोलोगे नाइनटीन फोर्टी नाइन में एन आई सी थी जिसके चेयरमैन ये थे महालनोबिस जी थे, और आज बोलोगे सी एस ओ है जो हर साल जो हर साल डेटा को पब्लिश करता है, कंपाइल करता है, सिंपल सा बात, ठीक है। फिर मीनिंग की बात आ जाती है, मीनिंग में क्या बोलोगे, मीनिंग में क्या बोलोगे, the total income of nation is known as national income. Nation की, इंडिया की टोटल इनकम, ये क्या बोलते हैं हम लोग, National Income बोलते हैं। In real terms, real terms में आप क्या बोलोगे, the goods and services produced in an economy during an year. एक साल में जितने भी गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हुए, उसके बाद में बोल देना in simple words, in simple words या in other words, national income is the money value of all the goods and services produced in an economy during an accounting year. ठीक है, डन, क्लियर। पहले बोला सिर्फ गुड्स एंड सर्विसेज, दूसरे बार बोल रहे हो मनी वैल्यू। समझ में आता है कि घुमा रहे हो, आंसर लंबा कर रहे हो, ठीक है ना, क्या फर्क पड़ रहा है, ठीक है गाइस। ये समझ में आ रहा है क्या, क्या बोल रहे हैं हम लोग? पहली बार बोलते हो सिर्फ फ्लो है वो गुड्स एंड सर्विसेज का, पहली बार में क्या बोल रहे हो, सिर्फ फ्लो है। दूसरी बार बोलते हो मनी वैल्यू है। तीसरी बार बोलते हो कि भाई वो कंपोजिट मेजर है सारे इकोनॉमिक एक्टिविटीज का, कंपोजिट मेजर है वो सारे इकोनॉमिक एक्टिविटीज का। बाद में बोलते हो वो ऑब्जेक्टिव इंडिकेटर है कि तुम्हारे जो लोग हैं ना इंडिया में, उनका कैसा वेलफेयर वगैरह हो रहा है, उनका इकोनॉमिक वेलफेयर क्या है, ये ऑब्जेक्टिव इंडिकेटर है, कंपोजिट मेजर है। और लास्ट में बोल देना कि क्योंकि आजकल मनी इकोनॉमी है तो इसको मनी के टर्म में एक्सप्रेस करता है। डन, क्लियर है यार, सिंपल सा पार्ट है, ठीक है, ओके। तो अब आ जाओ एन आई सी कमेटी की डेफिनेशन के बारे में। ये एन आई सी कमेटी क्या बोलती थी, National Income कमेटी, ठीक है। वो क्या बोलती है, a national income, a national estimate measures the volume of commodities, commodities मतलब goods and services and services turned out during a given period counted without duplication. मतलब उसमें डुप्लीकेशन नहीं चाहिए, जो मैंने आपको बताया, ठीक है। मतलब फॉर एग्जाम्पल डुप्लीकेशन वाला मैं अगर आपको एग्जाम्पल देना चाहूँ तो let's take कि भाई यार एक काम करो, ये जो कंपनी है ना टाटा मोटर्स, उन्होंने कार बनाई है, ठीक है। उन्होंने जिस साल कार बनाई थी, जिस साल उन्होंने चार चक्कों वाली कार बनाई थी, ठीक है, आ, तो उस साल उनके National Income में आ गया था ये। अरे जिस साल उन्होंने गुड्स प्रोड्यूस किए उसी साल National Income में रिकॉर्ड हो गया। तो अब जब ये साक्षी क्या कर रही है, साक्षी ने ये कार खरीदी थी, साक्षी ये कार को ना आज सेकेंड हैंड में बेच रही है, बेच रही है, और आज उसके पास ना कुछ पैसा आ रहा है, वो सेल कर रही है ये कार को, और उसके बाद में पैसा आ रहा है। ए भाई दोबारा कैलकुलेट नहीं करना इसको National Income में, समझ में आ रहा है क्या? मानो ये कार वापस से बिकी, नहीं होगा अब कैलकुलेट, कैलकुलेट नहीं होगा। मैम वो बहुत रेयर कार थी, आपको पता है जब उसने ली थी पांच लाख में ली थी, और जब वो बेच रही है मैम वो छह लाख में, तो भी नहीं होगा National Income में कैलकुलेट। समझ में आ रही है बात?
डुप्लीकेशन की। हम यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ गुड्स और सर्विसेज का मनी वैल्यू कैलकुलेट करते हैं। समझ में आ रहा है? Monetary value of goods and services. तो ये क्या बोल रहे हैं, एक बार इनके डेफिनेशन की तरफ अगर हम लोग एक बार थोड़ा सा डिटेल करें। A national estimate measures the volume, कितना गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हुआ है। लेकिन इन्होंने गुड्स नहीं बोला, इन्होंने क्या बोला है, the volume of commodities and services turned out, कितना कमोडिटीज और सर्विसेज टर्न्ड आउट हुआ है ड्यूरिंग अ गिवन पीरियड, इसको काउंट किया, लेकिन विदाउट डुप्लीकेशन काउंट किया। यहाँ पे डुप्लीकेशन नहीं किया। समझ में आ रहा है डुप्लीकेशन का पार्ट क्या है वो समझ में आया? एवरीवन क्लियर है यहाँ तक? वापस से बोलो, a national estimate, a national estimate measures the volume of, volume कितने वॉल्यूम का कमोडिटीज एंड सर्विसेज, कितने वॉल्यूम का commodities and services turned out. क्या बोल रहे हैं यहाँ पे हम लोग? प्रोड्यूस प्रोड्यूस बोल दिया, उधर ऊपर बोल दिया, अभी डेफिनेशन कर रहे हैं तो क्या बोल रहे हैं? Turned out during a given period counted without duplication. Done everyone? Okay ठीक है यार, चलो यहाँ तक क्लियर। ओके now अब यार ये फीचर्स क्या होते हैं National Income के? What are the features of national income? National income के फीचर्स जाने हैं, बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है, सबसे सिंपल। अब देखो आप यहाँ पे बार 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 चीख के क्या बोल रहे हो? The money value, the money value of all the final goods and services, final goods and services produce हुए हैं जो प्रोड्यूस्ड इन एन इकोनॉमी, कोई एक इकोनॉमी में, या चाहे इंडिया की बात कर लो या चाहे अमेरिका की बात कर लो रे भाई, या चाइना की बात कर लो, तुम किसी भी कंट्री की बात करो उसकी बात कर लो, money value of all the final goods and services produce in an economy during an year. समझ में आ रहा है? ड्यूरिंग अ ईयर। दुष्ट है ना ये भी, कभी काम करता है कभी नहीं करता है। हाँ चलो, ड्यूरिंग अ ईयर, डन। तो मुझे एक बात बताओ ना, बस इसी को ही देख लो और फीचर्स बता दो मुझे फटाफट से। फीचर्स क्या है National Income के, फीचर्स क्या है? अब ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, सिर्फ और सिर्फ फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज की वैल्यू लेना रे भाई। किसकी वैल्यू लेना? सिर्फ और सिर्फ फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज की वैल्यू लेना। मतलब मतलब अगर कॉटन से कॉटन से शर्ट बन रहा है तो सिर्फ और सिर्फ शर्ट की प्राइस लेना, क्योंकि उस शर्ट में कॉटन ऑलरेडी इंक्लूडेड है।
समझ में आया? बोलो फटाफट से। सिर्फ और सिर्फ फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज की प्राइस लेना, क्योंकि कॉटन की प्राइस शर्ट में इंक्लूडेड है ना। Done, okay. Macro economic concept है, बड़ा वाला इकोनॉमिक कंसेप्ट है, बड़े लेवल की बातें करते हैं यहाँ पे हम लोग। मनी वैल्यू रुपीस के टर्म में है, मनी वैल्यू। Done, okay. उसके बाद में ये वाला बताती हूँ मैं आपको। हाँ, एक फाइनेंशियल ईयर की बात करते हो यहाँ पे आप, आप एक पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर की बात करते हो। इंडिया में फाइनेंशियल ईयर एक अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च है। डन। इसलिए मैं बार बार बोल रही थी during an accounting year. Accounting year क्या होता है गाइस? अकाउंटिंग ईयर क्या होता है बोलो ना। मैं जब बोल रही हूँ तो मैं बार बार मेरे मुंह से निकल रहा है ड्यूरिंग एन अकाउंटिंग ईयर। ये अकाउंटिंग का ईयर क्या होता है? अप्रैल से मार्च, अप्रैल से मार्च। समझ में आ रहा है? डन, ओके। उसके बाद में it is a flow concept, ये हमने ऑलरेडी पढ़ा। It shows flow of goods and services produced in the economy during an year, ठीक है। It shows flow concept, भाई फ्लो कहाँ से हो रहा है, गुड्स एंड सर्विसेज का फ्लो कहाँ से हो रहा है ये बताता है, ठीक है, ओके। अब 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 ना मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट, अब ना कुछ चीजें ध्यान रखो। देखो आपके ऑलरेडी कितने फीचर्स तो ऑलरेडी ऐसे ही हो गए हैं, एक दो तीन चार पाँच, सात में से पांच तो आपने वो डेफिनेशन के थ्रू ही कर लिया, ठीक है, उसी से ही समझ में आ गया आपको ये चीज़ें। अब कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आ जाओ इधर। हम लोग यहाँ पे ना, हम लोग यहाँ पे National Income अभी क्या इंक्लूड करता है वो देखो, net value of goods and services, मतलब मतलब ये होता है ना आपका ग्रॉस अकाउंट्स में करते हो, gross fixed asset minus depreciation करके आप नेट वैल्यू निकालते हो फिक्स्ड एसेट्स की, यस और नो? ऐसी करते हो? बोलो ना, ऐसी करते हैं हम लोग। अरे ग्रॉस में से डेप्रिसिएशन किया तो नेट मिला। तो ये ध्यान रखना कि National Income हमेशा नेट वैल्यू इंक्लूड करता है, ग्रॉस वैल्यू नहीं, क्योंकि ये डेप्रिसिएशन है ना। मेरे को एक बात बताओ, एक सिंपल सा लॉजिक मैं आपको यहाँ पे बताती हूँ, सिंपल सा लॉजिक। National Income मनी के टर्म्स में होता है क्या? ये डेप्रिसिएशन मनी के टर्म्स में होता है? मनी में दिखाते हो आप, लेकिन क्या जो डेप्रिसिएशन है वो रियल कॉस्ट है? बोलो ना। आप बोलते हो कि भाई आपकी जो गुड्स एंड सर्विसेज है, आप बोलते हो कि जो डेप्रिसिएशन है, ठीक है, आ, ये कम P C, I am using this P C, तो मैं भले मैं ये पीसी पे, ये कंप्यूटर पे डेप्रिसिएशन दस परसेंट चार्ज करूँ, कोई दूसरा बंदा बोलता है भाई मेरा ये पीसी का और बहुत ज़्यादा यूज़ है, मैं बीस परसेंट चार्ज करूँगा। समझ में आ रहा है? बोलो।
एक आपके ना अकाउंट्स में एक ये है लाइन है डेप्रिसिएशन का, I think chapter number six में ना ऊपर एक बॉक्स बना हुआ है अकाउंट्स में, वो एक बॉक्स पढ़ना, वहाँ से आपको क्लियर हो जाएगा। Chapter number six, twelfth standard का चैप्टर नंबर सिक्स में ना ऊपर में राइट साइड में ना एक बॉक्स है टेक्स्ट बुक में। ओके, देखो इलेवेंथ स्टैंडर्ड में आप लोगों ने ये एक चीज़ पढ़ी है कि इलेवेंथ स्टैंडर्ड में आपको उन्होंने बता दिया था कि जो डेप्रिसिएशन है, जो डेप्रिसिएशन होता है वो आपका नॉन कैश एक्सपेंडिचर है, ऐसा खर्चा है जो तुम कैश में नहीं लेते हो। समझ में आ रहा है? मतलब ये ऐसा खर्चा है जो तुम अपने अकॉर्डिंगली करते हो। तो उन्होंने सीधा एक काम किया है, सीधा नेट वैल्यू ले लिया है, डेप्रिसिएशन इग्नोर किया है। ग्रॉस में से डेप्रिसिएशन को इग्नोर करो, वो हो जाएगा आपका नेट। तो सिर्फ ये नेट वैल्यू को आपने National Income में कंसीडर करना है। यहाँ तक क्लियर है एवरीवन? बोलो डेप्रिसिएशन क्या होता है? Wear and tear of an asset. अरे बाबा, if I am using a you know P C, मैं अगर कोई कंप्यूटर यूज़ कर रही हूँ, मैं सिस्टम यूज़ कर रही हूँ, तो मुझे पता है कि नेक्स्ट ईयर उसकी वैल्यू थोड़ी कम हो जाएगी, या नेक्स्ट ईयर भी छोड़ो, अगर मैंने आज कोई पीसी खरीदा और अगर मैं कल उसको बेचने जाऊँ ना, तो उसका डेप्रिसिएशन तो फ्लैट फिफ्टी परसेंट वहीं पर है। या फिर आप आज कोई मोबाइल खरीदो और आप कल उसे बेचो, फिफ्टी परसेंट के ऊपर नहीं मिलना है। या मान लो दस हज़ार का मोबाइल खरीदा ना, तो कल उसकी वैल्यू सात हज़ार हो जाएगी, सात हज़ार के ऊपर आप उसको बेच बेच के देखो, नहीं बिकेगा वो। समझ में आ रहा है कंसेप्ट एवरीवन? रीजन समझ में आया क्यों? क्योंकि वो नॉन कैश एक्सपेंडिचर है। ठीक है, डन, ओके, चलो बढ़ो आगे। ये एक पॉइंट हो गया। और एक चीज और, National Income इंक्लूड करता है। क्या इंक्लूड करता है? मेरे को एक बात बताओ यार, ये है हमारा इंडिया, ठीक है, इंडिया इंडिया पे कुछ ऐसे भी आ, कुछ ऐसे गुड्स एंड सर्विसेज, या ऐसा बोल दो यार कि मान लो फॉरेन से ना हमने गुड्स को एक्सपोर्ट किया, हमने क्या किया, गुड्स को एक्सपोर्ट किया और इंपोर्ट किया, एक्सपोर्ट इंपोर्ट करके कुछ पैसा कमाया, एक्सपोर्ट इंपोर्ट करके कुछ पैसा कमाया, एक्सपोर्ट इंपोर्ट करके, एक्सपोर्ट के लिए मैं यहाँ पे लिख रही हूँ आपके लिए एक्स, एक्सपोर्ट में एक्स आता है, टेल मी, एक्सपोर्ट में एक्स आता है, एक्स लिख रही हूँ, और इंपोर्ट के लिए आई लिख रही हूँ, या एम लिख लो। तो एक्सपोर्ट इंपोर्ट करके आपने जो भी पैसा कमाया वो भी National Income का पार्ट है, वो भी तुम्हारे इंडिया की इनकम कहलाएगी। यस और नो? थोड़ा सा लॉजिकली सोचो, थोड़ा सा लॉजिकली सोचो, ठीक है। साक्षी क्या कर रही है? साक्षी गुड्स को एक्सपोर्ट कर रही है और वहां से इंपोर्ट कर रही है। तो ये जो लेना देना करके, ये जो लेना देना कर रही है वो फॉरेन करेंसीज में, वो फॉरेन करेंसीज को जब वो कन्वर्ट करेगी तो वो कुछ रुपीस कमाएगी, इंडियन रुपीस, तो वो भी तो तुम्हारा National Income है ना। समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है? Yes, okay. और या और भी कुछ रिसीट होगी या कुछ पेमेंट होंगे, क्या बोला है, या कुछ अदर रिसीट्स होंगी, और भी कुछ, मान लो फॉरेन में से ना पैसा आने वाला है, फॉरेन से पैसा आया National Income में आएगा, यहाँ से पैसा जाएगा वो माइनस करेंगे National Income में। तो R minus P, receipt minus payment. मान लो कुछ फॉरेन से पैसा आने वाला है रिसीट, और कुछ ना फॉरेन में हमें ना पैसा देना है, तो वो रिसीट माइनस पेमेंट करो, जो पैसा जो बच गया वो भी तुम्हारे National Income में आने वाला है। समझ में आ रहा है? मतलब ऐसा नहीं हो सकता कि तुम सिर्फ और सिर्फ इंडिया की करेंसीज में खेलो, हाँ फॉरेन करेंसीज में भी जो भी तुम डील कर रहे हो ना वो भी National Income का पार्ट है। समझ में आ रहा है एवरीवन? बस यही पार्ट, यही चीज लिखी है। देखो आप अब ध्यान से देखो, अब समझ में आएगा आपको। National income include net income from abroad, the difference between export minus import first, and the net difference and the net difference between receipt, foreign से कुछ पैसा मिलने वाला है और फॉरेन में कुछ पेमेंट देना है हमें, तो इनका कुछ बच गया ना वो भी National Income में आएगा। तो मुझे एक बात बता दो ना, अपनी डेफिनेशन क्या हो जाएगी गाइस? अपनी जो डेफिनेशन है, ये डेफिनेशन, ये जो डेफिनेशन है इसमें क्या हम लोग ऐसे लिख दें, net factor income from abroad. Madam मतलब इसका मतलब होता है net factor income from abroad, मतलब फॉरेन से जो भी कुछ आना है और जो भी कुछ देना है उसका नेट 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 उसको माइनस किया। अरे जो आना है वो प्लस और जो देना है वो माइनस, तो net income, net factor income from abroad, foreign से अब्रॉड से जो भी कुछ आ रहा है वो सब तुम्हारी National Income का पार्ट रहेगा। समझ में आ रहा है? तो गाइस National Income की आज की डेट पे आपकी डेफिनेशन क्या बोलती है? एक तो बोलता है monetary value of all the final goods and services, of all the final final of all the final goods and services produced in an economy during an accounting year plus N F I A plus net factor income from abroad. Madam मतलब मतलब रे भाई एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट या फिर रिसीट माइनस पेमेंट। समझ में आया? समझ में आया? <clears throat> इसका मतलब क्या है? एन एफ आई ए मतलब क्या? कुछ भी फॉरेन से आना या कुछ भी आना बाकी है, कुछ भी देना बाकी है, उसका नेट नेट जो बच गया ना वो National Income में आने वाला है, बस इतना मतलब है। डन एवरीवन, ओके। तो चलो यार आ जाओ फटाफट से फीचर्स देखो ज़रा। फीचर्स बहुत सिंपल है। National Income के फीचर्स क्या है? सिर्फ और सिर्फ फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज की वैल्यू लेता है, वो सिर्फ शर्ट की वैल्यू लेगा, कॉटन नहीं लेगा। अरे शर्ट भी लेगा कॉटन भी लेगा तो डबल काउंटिंग हो जाएगी ना, समझ में आ रहा है? ओके, मैक्रो इकोनॉमिक कंसेप्ट है, मॉनेटरी वैल्यू है, ओके, नेट एग्रीगेट वैल्यू है, मतलब डेप्रिसिएशन एक्सक्लूड करने का, समझ में आ रहा है? फिर नेट फैक्टर इनकम, ये देखो net income from abroad, net income from abroad ले लो, ठीक है। फिर फाइनेंशियल ईयर, एक पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर में बताता है, और वो क्या है, फ्लो कंसेप्ट है। गाइस हुआ एवरीवन, समझ में आया? अभी इसके अंदर का कंटेंट बाकी है, सिर्फ और सिर्फ पॉइंट को स्मूथ किया अपन ने, सिर्फ पॉइंट को स्मूथ लिया अपन ने, समझ में आया? अब अपने इसमें से देखो फटाफट से, मनी वैल्यू होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद में फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज होने चाहिए, पर्टिकुलर एक अकाउंटिंग ईयर में होने चाहिए, फाइनेंशियल ईयर में होने चाहिए, ठीक है। उसके बाद में आप क्या बोलोगे यहाँ पे, एन एफ आई ए होना चाहिए, net factor from income from abroad होना चाहिए, उसमें ये ये लिख देना एक्स माइनस एम होना चाहिए, आर आर माइनस पी होना चाहिए। उसके बाद में आप ये बोल देना कि भाई वो जो है ना वो फ्लो कंसेप्ट है। उसके बाद में बोल देना कि आ, क्या बोलोगे आप, और क्या बोलोगे बोलो, वो मैक्रो इकोनॉमिक कंसेप्ट है, बड़े लेवल का कंसेप्ट है। जो भी कुछ पॉइंट्स आते हैं वो सारी लिख डालना है इधर पे, समझ में आ रहा है? Done every one of you. पहला मनी वैल्यू, दूसरा फ्लो कंसेप्ट, तीसरा मैक्रो इकोनॉमिक, चौथा फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज, पांचवा ये हो गया, उसके बाद में ये हो गया आपका छठवा। कितने हैं? सेवन पॉइंट्स है। सातवां कौन सा था? सातवां कौन सा था? नेट लेने का, नेट वैल्यू लेने का, नेट एग्रीगेट वैल्यू लेने का, मतलब मतलब डेप्रिसिएशन को इग्नोर मारने का, नेट एग्रीगेट वैल्यू लेने का। Done everyone, clear? सिर्फ ये सिर्फ ये डेफिनेशन से ही आपके सेवन पॉइंट्स हो जाते हैं। क्लियर? पॉइंट लर्न हुए? पॉइंट लर्न हुए पक्का? Okay, so guys will continue tomorrow. इसके आगे का लेक्चर हम लोग कल कंटिन्यू करते हैं, ठीक है, जहाँ पे हम लोग डिटेल देखेंगे। या फिर एक काम करते हैं ना, आज ही कंप्लीट कर लेते हैं ना, आज ही कर ले, सिंपल सा पार्ट है यार, बहुत सिंपल सा पार्ट है, सिर्फ ये थोड़ी सी लाइन्स रीड करनी है, कर ले आज, फिर कल सर्कुलर फ्लो कर लेंगे हम लोग। डन? चलो आ जाओ यार, आ जाओ। ओके चलो पॉइंट्स तो लर्न हो गए मस्त तरह से। चलो ये सारी चीज़ें मिटा दो। अच्छा अब ऐसे लर्न नहीं होते हैं तो आपकी मैडम ने शॉर्टकट भी दिया है यहाँ पे, V V V M M N N F F, इस तरह से करना है तो वैसे कर लो। इसका कुछ प्रोनाउंसिएशन नहीं है बट वो कुछ कुछ ना क्या बोलोगे आप, कुछ रिपीटेड लेटर्स आ रहे थे तो वैसे कर दिया, ठीक है, डन। चलो आ जाओ।
Value of only only final goods and services, सिर्फ और सिर्फ फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज होना, मतलब in order to avoid double counting the value of only final goods and services produced in the economy are considered। मतलब सिर्फ और सिर्फ हम शर्ट की ही प्राइस लेते हैं। Value of intermediate goods and raw materials, मतलब जो कॉटन होता है ना, कॉटन जो उसके रिलेटेड जो धागे वगैरह लगते हैं ना हमें उसकी स्टिचिंग करने के लिए, these are not considered. समझ में आ रहा है? इसकी वैल्यू कंसिडर नहीं करते हैं हम लोग, सिर्फ और सिर्फ शर्ट की वैल्यू ले लेते हैं। क्लियर? देखो वही चीज लिखा है, while estimating the production of shirt there is no need to separately consider the value of cotton as it is already included in the price of shirts. Done done. चलो बता दो मुझे, ये फर्स्ट वाला पॉइंट समझा कि डबल काउंटिंग को अवॉइड करने के लिए हम ना सिर्फ और सिर्फ ना फाइनल गुड्स की वैल्यू लेते हैं, मतलब शर्ट की लेते हैं, मतलब कॉटन की नहीं लेते हैं। सिंपल सी बात है, वही एग्जाम्पल यहाँ पे लिख देने का। Done, first point. फिर सेकेंड पॉइंट में आप क्या बोल रहे हो कि वो मैक्रो इकोनॉमिक कंसेप्ट है, national income represent the income of economy as a whole, पूरी इकोनॉमी की income as a whole rather than that of individual. मतलब पूरे इंडिया का इनकम बताता है, इंडिविजुअल इंसान का इनकम नहीं बताता। सिंपल सा पार्ट है, इसीलिए इसे मैक्रो इकोनॉमिक कंसेप्ट बोलते हैं। क्लियर है? Money value, national income is expressed in monetary terms, monetary terms में एक्सप्रेस करते हो। It represents only those goods and services which are exchange for money. हम लोग National Income में वही गुड्स एंड सर्विसेज लेते हैं जो मनी के टर्म्स में एक्सचेंज होते हैं। मतलब मतलब अगर आपने आपकी सिस्टर को या आप आपके भाई को पकड़ के बैठा के पढ़ा रहे हो, ठीक है, आप आपके भाई को पर्टिकुलर बैठा के पढ़ा रहे हो, ठीक है, पढ़ा रहे हो, तो वो यहाँ पे नहीं लेने का। मम्मा आपके लिए खाना बना रही है, वो यहाँ पे नहीं लेने का। किसी को कुछ गिफ्ट दिया out of love and affection, नहीं लेने का। दादाजी ने आपको बर्थडे पे गिफ्ट दिया, या मान लो you know कुछ एक कुछ गिफ्ट दिया, ठीक है, तो वो सारी चीजें यहाँ पे इंक्लूड नहीं करोगे। समझ में आ रहा है? Done everyone, done. Point number three, okay. Net aggregate value बोला तो नेट नेट वैल्यू बोला तो सीधा समझ जाना, national income include net value, मतलब it does not include depreciation cost, वो डेप्रिसिएशन के कॉस्ट को इंक्लूड नहीं करता है, ठीक है। और डेप्रिसिएशन क्या होता है? Wear and tear of capital assets, that's it. Okay, अब National Income इंक्लूड करता है नेट इनकम फ्रॉम अब्रॉड, मतलब x minus M plus R minus P. इन दोनों को x minus M से जो भी आंसर आएगा उसको हम लोग National Income में इंक्लूड करेंगे, प्लस करेंगे, और r minus P से जो भी सॉल्यूशन आएगा उसे भी हम लोग क्या कर लेंगे, National Income में प्लस करेंगे। समझ में आ रहा है एवरीवन?
Okay, it is express with respect to time period, एक अप्रैल से thirty first March. And last point है ये जो है ना, ये फ्लो कंसेप्ट है, मतलब कितना गुड्स एंड सर्विसेज आपकी इकोनॉमी में फ्लो हो रहा है during an year. That's it, your all seven points are done. पहला पॉइंट क्या था? सिर्फ फाइनल गुड्स लेना, फिर मॉनेटरी वैल्यू ले लो, ठीक है, उसके बाद में आप मैक्रो इकोनॉमिक कंसेप्ट बोल दो, फिर नेट डेप्रिसिएशन को हटा दो, फिर आप बोलते हो नेट नेट दो बार दो बार है, ठीक है, दो बार नेट नेट है, फिर नेट इनकम फ्रॉम अब्रॉड ले लो, फाइनेंशियल ईयर ले लो और फ्लो कंसेप्ट है। Done everyone. With respect to क्या है? अरे डब्ल्यू आर टी मतलब with respect to time, with respect to, समझ में आया? डब्ल्यू आर टी मतलब with respect to. Done everyone, point हुआ थर्ड। ओके, तो guys will stop till here, इसके आगे हम लोग कल कंटिन्यू करेंगे, ठीक है, सर्कुलर फ्लो। ऑल राइट, चलो bye bye, bye everyone, take care, bye bye.